Hello friends, welcome to our channel. आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Surface Chemistry का नोट्स, जो कि B.Sc Chemistry honours semester 3 के सिलेबस में है। और अगर आपने अभी तक सिलेबस नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में सिलेबस का लिंक दे दिया है, आप वहां से सिलेबस देख सकते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहती हूँ कि आपको हमारे चैनल पे Chemistry honours के सारे सेमेस्टर के नोट्स मिल जाएंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर दें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हमारा, अ, Surface Chemistry का जो चैप्टर है, सबसे पहला टॉपिक है उसमें एड्सॉर्प्शन, यहाँ पे, जिसमें फिर फ्यू एग्जांपल्स ऑफ एड्सॉर्प्शंस दिए हुए हैं। यहाँ से दो एग्जांपल्स दिए हुए हैं। फिर टाइप्स ऑफ एड्सॉर्प्शन है टॉपिक। चलिए फिर नेक्स्ट पेज में चलते हैं। नेक्स्ट पेज में दो टाइप है एड्सॉर्प्शन की, फिजिकल एड्सॉर्प्शन और केमिकल एड्सॉर्प्शन। फिजिकल एड्सॉर्प्शन और केमिकल एड्सॉर्प्शन का दोनों का डिफरेंस दिया हुआ है। आगे चलेंगे नेक्स्ट पेज में, यहाँ पर डिफरेंस ख़त्म हो गया है। यहाँ से न्यू टॉपिक है adsorption of gases by solids, जिसमें पहला है adsorption and surface area, second है नेचर ऑफ गैसेस। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पेज में हीट्स ऑफ एड्सॉर्प्शन, थर्ड है, फोर रिवर्सिबल कैरेक्टर है, फिफ्थ इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर है यहाँ पे, नेक्स्ट सिक्स है इफेक्ट ऑफ प्रेशर, सेवन है thickness of absorb layers of gases. Okay, next page में चलते हैं। नेक्स्ट पेज में नया टॉपिक यहाँ पे शुरू हो रहा है एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म, जिसमें दो टाइप के ग्राफ है, टाइप 1 और यहाँ पे टाइप 4 है। नेक्स्ट पेज में आप लोग को टाइप 2 देखने के लिए मिलेगा, टाइप 2, टाइप 3, टाइप 5। नेक्स्ट पेज में चलते हैं। नेक्स्ट पेज में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं टाइप 2 है, टाइप 3 है और टाइप 5 है। टाइप 4 हम लोग पिछले पेज में देखे थे। इन सारे टाइप के ग्राफ के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, टाइप 1 के लिए, टाइप 2 और 3 के लिए, टाइप 4 और 5 के लिए यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट पेज में चलते हैं। नेक्स्ट पेज में न्यू टॉपिक है फ्रेंडलिच एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म, जिसमें एक नया फिर से ग्राफ देखने के लिए मिल रहा है हम लोग को यहाँ पे। सेम टॉपिक कंटिन्यू हो रहा है इधर, यहाँ भी एक नीचे में नया ग्राफ है। यहाँ पे न्यू टॉपिक लिमिटेशन है फ्रेंडलिच एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म के लिए। यहाँ से एक नया टॉपिक शुरू हो रहा है लैंगमेयर एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म, टॉपिक इधर कंटिन्यू हो रहा है। फिर यहाँ पे लैंगमेयर एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म के लिए डेरिवेशन यहाँ से शुरू हो रहा है, डेरिवेशन कंटिन्यू है इधर, डेरिवेशन अभी भी कंटिन्यू है। एक न्यू ग्राफ भी है।
डेरिवेशन अभी भी कंटिन्यू है। फिर यहाँ पर दो न्यू ग्राफ है और लैंगमुइर एडजॉर्प्शन आइसोथर्म यहाँ पर ख़त्म होता है, टॉपिक ख़त्म होता है यहाँ पे। यहाँ से लिमिटेशन शुरू होता है, यहाँ से न्यू टॉपिक एक शुरू हो रहा है एप्लीकेशन ऑफ एडजॉर्प्शन, जिसमें पहला टॉपिक यहाँ पे है, पहला एडजॉर्प्शन, पहला एप्लीकेशन यहाँ पे है। सेकेंड एप्लीकेशन गैस मास्क है, थर्ड एप्लीकेशन हेट्रोजीनियस कैटालिसिस है, fourth application removal of colour matter from solutions है, fifth application fourth flotation process और सिक्स्थ एप्लीकेशन क्रोमेटोग्राफिक एनालिसिस। और इसी के साथ नोट्स ख़त्म होता है। छोटा चैप्टर है, आसान चैप्टर है और वीडियो को इन तक देखने के लिए बहुत बहुत thank you. और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कीजिए और ऐसे ही नोट्स के लिए कमेंट कीजिए कि आप लोग को कौन सा नोट्स, कौन से चैप्टर का नोट्स चाहिए। Thank you.